चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए लाडले प्रवता रोही नरेंदर घ्याव ने नया इतियासर दिया नरेंदर ने दक्षन अफ्रीका के सबसे उची चोटी को पांच दिन में दो बार फटै किया माउंट किली मंजारो 5885 में मीटर है ऐसा करने वाले पहले बार दिया प्रवता रोही उनका दावा है कि उनसे पहले आज तक विश्व में किसी नेवी इतनी कम अवदी में दो बार इस चोटी को फटै नहीं किया है उनका अगला लक्ष है माउंट एवरेश्ट फटै करने का है वर्तमान में वे पिछले आठ वर्षों से गुरुगराम के सेक्टर 15 पार्ट 2 मे रहते हैं उनके पिता सुबास चंद्रा आपकारी एवं काराधान विभाग में कारिये करते हैं परता रोही नरेंद्र गेहु ने बताया कि 21 दिसमल 2021 को परदे दक्षिन अफ्रिका के लिए दवाना वेथे 26 दिसमल 2021 को उन्होंने माउंट किली मंजारों नेसनल पारक्षे अपनी चड़ाई शुरूद उन्होंने 28 दिसमल 2021 को शाम 6 बजे अपना पहला सभी मिट किया और तिरंगा फेलाया इसके बाद वापस किली मंजारों राष्टिया उदान पहुंचे जांकरीबे गंटे राम करने के बाद फिर शे दुबारा किली मंजारों पर चड़ाई कर पर लगातार दूसरी बार तीरंगा रोशन किया ने क्या 생 questions परवता ने कि प्रवतारों की्वित इंगा बिदृश्ट को जिब वाद परिवार के साथ की पाड़ों की चड़्यक्र चुका है अपने शोगे परवता रोहन का यह चका शे ठर चोना उन्होंने रेंख का पूर किया नरेंद्र वार्त की माउंट यूनम माउंट बीशीरोय माउंट देव टीबा माउंट फ्रेंडशिप की चढ़ाई पर चढ़ाई भी पूरी कर चुके उन्होंने बताए कि उनका अगला टार्गेट एवरेश्ट को फत्य करना है इसकी त्यारी के लिए दिन रात जोटे कर चुके लाट